Hello friends, welcome to Varsha's kitchen. Friends, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ मेथी के बहुत ही हरे भरे पराठे। तो खाने में बहुत ही टेस्टी, हेल्दी भी है, लाजवाब बनेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक परात में हम दो कप gehu ka aata डाल लेते हैं। अब इसमें चार चम्मच बेसन डालेंगे, जिससे पराठे और भी पौष्टिक हो जाएँगे। और एक बंच मैंने मेथी को साफ़ करके धो के इसके पत्ते निकाल के ले लिए हैं, उसे डाल लिया है। चार चम्मच धनिया पत्ती काट के डाल लिया है और एक इंच अदरक ग्रेट किया हुआ, पाँच छः कलियाँ लहसुन की और दो हरी मिर्च तो बारीक काट के लिए। अब आधा चम्मच जीरा और अजवाइन ली है, थोड़ी सी हींग डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच धनिया, आधा चम्मच नमक डालेंगे और लास्ट में दो चम्मच देसी घी डालेंगे। और घी डालकर सभी चीज़ों को पहले अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। तो पानी डालकर आटे को हम इस तरह से मिक्स करते हुए आटे को पराठे के लिए गूंद के तैयार कर लेंगे। तो रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया करें और रेसिपी अगर पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें। तो आटे को मैंने इस तरह से गूंद के तैयार कर लिया है। दस मिनट रेस्ट पर रखने के बाद इसे हम फिर से एक बार इस तरह से मसल लेंगे और एक पराठे के लिए लोई तोड़ लेते हैं। थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इस तरह से गोल लोई बना के तैयार कर लेंगे। चकले पे रख लेते हैं। थोड़ा सा सूखा आटा ऊपर से छिड़क लेंगे और हल्के हाथों से इसे हम पूरी की तरह बेल के तैयार कर लेते हैं। बेल लिया है, अब इस पर सरसों का तेल लगाएँगे तो पूरे पे अच्छे से फैला लिया है। अब इसे पलट लेते हैं तो दूसरी साइड भी तेल अच्छे से लगा लेंगे, फिर से पलट लेंगे तो तिकोने आकार का लोई मैंने बना के तैयार कर लिया है। सूखा आटा लगा लेंगे और हल्के हाथों से इस पराठे को हम बेल के तैयार कर लेंगे। तो प्लीज़ आप कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और आपके कमेंट से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो पराठा बेल के तैयार है, तवा रख लिया है। तवे पे थोड़ा सा तेल लगाएँगे, तेल लगाकर बेले हुए पराठे को डाल लेते हैं। एक साइड से सेकते ही पलट लेंगे और पराठे को दूसरी साइड से भी सेक लेते हैं। फिर से मैंने पलट लिया है। अब हम सरसों का तेल लगा लेंगे। तो तेल या घी जो भी आपको पसंद है वो आप लगा सकते हो। और घी तेल लगाकर इसे हम इस तरह से पलट पलट कर एकदम क्रिस्पी होने तक मैंने पराठे को सेक के तैयार कर लिया। तो पराठा तैयार है, इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। बाकी के भी इसी तरह से बना लें।